सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
वेलकम फ्रेंड्स, तो स्वागतम दोस्तों। आज के इस video में हम मानसिक रोग को ठीक करने वाली एक टेबलेट के बारे में जानेंगे जिसका प्रयोग कई बार कुछ सामान्य स्थितियों में भी किया जाता है। उस टेबलेट का नाम है clobazam tablet. इस clobazam tablet को आप में से काफ़ी दोस्त frisium tablet के नाम से जानते हैं, जो इसका पॉपुलर ब्रांड नेम है। इस video में हम इसी के बारे में पूरी डिटेल जानेंगे, जैसे कि frisium tablet जो clobazam है यह क्या है, क्या क्या strength में टेबलेट अवेलेबल है, कितने रुपए मिल जाती है, frisium नाम के अलावा किन किन नाम से टेबलेट अवेलेबल है, यूजर्स को पूरे विस्तार से साइड इफेक्ट्स क्या होते हैं, कौन कौन व्यक्ति जो इस टेबलेट को यूज़ नहीं कर सकता, कितनी मात्रा में इसे दिया जाता है, डोजेज क्या होती है। साथ ही हम जानेंगे मानसिक रोगों के अलावा कौन सी वो सामान्य स्थिति जिसमें इसका प्रयोग लिया जाता है और इस टेबलेट को एक बार शुरू करने के बाद क्या ज़िंदगी भर लेना होता है। ये सभी बातें इस video में हम जानेंगे, इसलिए video को अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको clobazam tablet के बारे में मिल सके। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, video पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन दबाएं और video को लाइक शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट मोहित आदिच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। clobazam एक बेंजोडाइजेपिन क्लास की एंटीसाइकोटिक दवा है जो कि सेडेटिव तथा हाइप्नोटिक प्रॉपर्टी रखती है। साथ ही इस दवा को एंटी एपिलेप्टिक तथा एंटी कन्वल्सेंट दवा भी कहा जाता है। clobazam दवा मस्तिष्क पर, मस्तिष्क की नसों पर, जिसे हम C N S central nervous system कहते हैं, इस पर कार्य करती है। मस्तिष्क की नसों को शांत करके तथा गाबा रिसेप्टर के कार्य को बढ़ाकर ये बीमारी को ठीक करने का कार्य करती है। अगर clobazam tablet की strength की बात करें तो किन किन strength में अवेलेबल है, ये मुख्य रूप से चार strength में अवेलेबल है, जिसमें 2.5 मिलीग्राम, 5 मिलीग्राम, 10 मिलीग्राम तथा 20 मिलीग्राम की strength है। और यहाँ पे जो 2.5 मिलीग्राम तथा 5 मिलीग्राम की strength है ये माउथ डिजोल्विंग फॉर्म में भी आती है, जो स्पेशली बच्चों को दी जाती है और तुरंत इफेक्ट के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। कितनी मात्रा में किसको दी जाती है, कब माउथ डिजोल्विंग का प्रयोग लिया जाता है, ये सब बातें हम डोज के सेक्शन में जानेंगे। पहले अदर डिटेल इसकी जान लेते हैं। जैसा कि हमने शुरुआत में जाना था कि clobazam tablet का एक पॉपुलर ब्रांड नेम है जो frisium tablet है, इसे हम इसको जानते हैं। अगर frisium tablet के सब्सटीट्यूट की, अल्टरनेट की बात करें और clobazam किस अलग अलग नाम से मेडिकल स्टोर पर अवेलेबल है उसकी बात करें, तो जो पॉपुलर ब्रांड नेम है उसमें Cloba tablet, Clozam tablet, Lobazam tablet, ये इसकी कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो आपको फ्रीली कहीं पे मिल जाएगी। और इसके अलावा भी हो सकता है किसी अन्य नाम से ये टेबलेट आपको मिल जाए, लेकिन जो दवा का मूल नाम रहेगा वो clobazam ही रहेगा। आप कोई भी ब्रांड खरीद सकते हैं। अगर यहाँ इसकी प्राइस की बात करें तो जो ज़्यादातर चलन में इसकी strength है वो पाँच मिलीग्राम के साथ दस मिलीग्राम की है। तो इसकी एवरेज प्राइस को हम जान लेते हैं, प्रति टेबलेट सभी ब्रांड्स कितने में मिल जाती है। जो पाँच मिलीग्राम की टेबलेट है ये आठ रुपये से लगाकर नौ रुपये में हमें मिल जाती है। साथ ही जो दस मिलीग्राम की टेबलेट है ये ग्यारह रुपये से लगाकर तेरह रुपये की एम आर पी में हमें मिल जाती है, जो प्रति टेबलेट प्राइस है। जो भी आपको सस्ती मिले उसे आप खरीद सकते हैं, सभी का एक जैसा ही असर होता है।
अब वीडियो में आगे इसके यूजेस को जान लेते हैं, किन किन बीमारियों में इसका प्रयोग लिया जाता है। जैसा कि एंटी एपिलेप्टिक तथा एंटी कन्वल्सेंट क्लास की ये दवा है तो इसका मुख्यतः प्रयोग एपिलेप्सी जिसे हम मिर्गी कहते हैं, इसकी ट्रीटमेंट में किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को मिर्गी है तो उस समय मिर्गी के दौरे जो सीजर्स हैं वो आने की संभावना उसमें वो रहती है, तो उस समय व्यक्ति खड़ा खड़ा या कोई काम करते हुए अचानक से गिर जाता है, पूरा शरीर उसका वाइब्रेट होने लगता है और उस समय मानसिक इम्बैलेंस, मस्तिष्क में जो केमिकल है उनका इम्बैलेंस होने के कारण यह स्थिति होती है। और इस सीजर तथा कन्वल्सन को रोकने के लिए यह clobazam tablet डॉक्टर द्वारा मरीज को दी जाती है। इसके अलावा कई अन्य प्रकार के भी सीजर है जिसमें tonic clonic seizure, complex partial seizure, myoclonic seizure, ये भी अलग अलग सीजर के प्रकार है। इन सभी प्रकार के जो सीजर है, दौरे हैं, उनको रोकने के लिए भी यह clobazam tablet डॉक्टर द्वारा दी जाती है जो अलग अलग बीमारियों में होते हैं। इसके अलावा इस टेबलेट का प्रयोग एंजाइटी के लिए, सिजोफ्रेनिया नाम की बीमारी तथा साइकोसिस डिसऑर्डर को भी ठीक करने के लिए लिया जाता है। और कोई मरीज है जो लंबे समय से नींद नहीं ली है या बहुत फ्यूचर की चिंता करने के कारण बहुत ज़्यादा टेंशन में आ गया है, बहुत ज़्यादा उसके मस्तिष्क में प्रेशर हुआ है, जिस कारण से उसको सीजर होने लग गए हैं या उसकी मानसिक स्थिति कंट्रोल में नहीं है, तो उस समय में भी यह टेबलेट दी जाती है। और अगर सीजर, एपिलेप्सी तथा कन्वल्जन की सब चीज़ों को छोड़कर जो सामान्य सी बात है जब इसका प्रयोग लिया जाता है उसके बारे में बात करें तो इस समय जब बच्चे की उम्र जीरो वर्ष से लगाकर तेरह चौदह साल की होती है तो उस समय जब बच्चे को बहुत तेज़ बुखार आ जाता है, चाहे वो बुखार ब्लड में इन्फेक्शन होने के कारण हुआ हो या किसी अन्य कारण से हुआ हो, तेज़ बुखार आने पर उनके मस्तिष्क में नसों में खिंचाव होता है, कुछ सब्सटेंस का रिलीज होता है, जिस कारण से उन्हें दौरे आने लग जाते हैं, पूरा शरीर में वाइब्रेशन होने लग जाता है। हालांकि वो किसी प्रकार की मानसिक बीमारी नहीं है, लेकिन उस समय उस दौरों को कंट्रोल करने के लिए ये clobazam tablet पीडियाट्रिक डॉक्टर द्वारा दी जाती है और उसका इंस्टेंट रिजल्ट मिलता है। एक ही टेबलेट देने पर वो कन्वर्जन कंट्रोल आ जाते हैं। तो इस सामान्य स्थिति में भी इसका प्रयोग लिया जाता है। और दोस्तों जो मैंने यूजेस बताए, हो सकता है इसके अलावा भी डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर किसी अन्य बीमारी में इसका प्रयोग ले। हालांकि इस टेबलेट का प्रयोग बच्चों में, वयस्क में तथा बुजुर्गों में सभी में किया जा सकता है, लेकिन कुछ मरीज ऐसे हैं जिनमें इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए, कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। वह कौन से? उसमें सबसे पहले वह मरीज जो बेंजोडाइजेपिन क्लास से या क्लोबाजाम से कभी पास्ट में एलर्जिक रहा हो तो उन्हें यह दवा नहीं दी जानी चाहिए। कोई महिला है जो प्रेग्नेंट है और शुरुआती तीन महीने मतलब फर्स्ट ट्राइमेस्टर की प्रेगनेंसी है, उसमें नहीं दिया जाता है। कोई ब्रेस्ट फीडिंग मदर है तो नहीं दिया जाएगा। यदि किसी व्यक्ति को क्लोज एंगल ग्लाउकोमा मतलब आंखों में प्रेशर पड़ने की बीमारी है, इसके अलावा व्यक्ति को स्लीप एपनिया नाम की बीमारी हो जिसमें नींद आने के बाद सांस लेने में समस्या होने लगती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होने जैसी कोई अन्य बीमारी हो, लीवर संबंधी कोई बीमारी हो, अल्कोहल का बहुत ज़्यादा एडिक्ट पर्सन हो, तो इन सभी बीमारियों वाले व्यक्ति को यह दवा नहीं दी जाती। साथ ही यदि आपको ये या इसके अलावा भी किसी अन्य प्रकार की बीमारी है और आपको डॉक्टर clobazam tablet प्रिस्क्राइब कर रहे हैं तो अपने डॉक्टर को सूचित करें, जैसे कि यह टेबलेट प्रिस्क्राइब नहीं करके कोई दूसरी टेबलेट आपको दी जा सके।
अब video के आगे के पार्ट में जानते हैं इस टेबलेट के क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं यदि किसी व्यक्ति को होते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें ब्लड विजन होना, मतलब कि धुंधला दिखाई देना, कॉन्स्टिपेशन रहना, सिर दर्द होना, पुरुषों में काम इच्छा की कमी होना, डिजीनेस, नोजिया की शिकायत होना, पाचन क्रिया का कम हो जाना, किसी किसी पुरुषों में वजन का बढ़ जाना, थकान सी लगना, ये कुछ इसके साइड इफेक्ट होते हैं। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनवांटेड इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत इस टेबलेट को लेना बंद कर अपने डॉक्टर से मिले, जिससे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जा सके। फ्यूचर में इस टेबलेट का प्रयोग तथा बेंजोडाइजेपिन क्लास की दवा का प्रयोग नहीं करें। अब video के लास्ट में हम जान लेते हैं इस टेबलेट की क्या डोज होती है। जैसे कि सभी दवा की जो डोज होती है पेशेंट की जो एज है तथा वेट है उसके अकॉर्डिंग होती है। यहाँ पे हम एडल्ट के लिए जो दवा दी, डोज दी जानी है उसके बारे में जान लेते हैं। एडल्ट को शुरुआत में 20 मिलीग्राम से 40 मिलीग्राम की डोज प्रतिदिन दी जाती है और आवश्यकता होने पर इसे 60 मिलीग्राम तक भी बढ़ाया जाता है। जब इसकी डोज हायर होती है 40 मिलीग्राम या इससे ज़्यादा, तो उसे दो या तीन टुकड़ों में अलग अलग करके दिया जाता है और ये जब 10 या 20 मिलीग्राम की या 5 मिलीग्राम की डोज हो तो उसे सिंगल डोज में दी जा सकती है। और जब सिंगल डोज देते हैं तो उस समय रात को लेना बेहतर रहता है। और बच्चों में इसके डोज की बात की जाए तो बच्चों में शुरुआती 5 मिलीग्राम की टेबलेट बच्चों में दी जाती है, जिससे कि उनका एक बार जो कन्वर्जन है, जो सीजर है वो कंट्रोल आ जाए। उसके बाद में उन्हें 0.3 मिलीग्राम से लगाकर 1 मिलीग्राम पर किलोग्राम पर डोज के हिसाब से उन्हें दिया जाता है और अलग अलग डिवाइडेड डोज में उन्हें दिया जाएगा। और अगर आवश्यकता हो तो 20 मिलीग्राम तक बच्चों में यह दी जा सकती है। अगर यहाँ पे बात करें इसको खाने के पहले लेनी है खाने के बाद में, तो इस दवा को खाने के पहले बाद में दोनों ही समय में ली जा सकती है। और अगर माउथ डिजोल्विंग टेबलेट है बच्चों में दी जाने वाली तो कोई भी समस्या नहीं है, मुंह में रखते ही वो घुल जाएगी। और ड्यूरेशन की अगर बात करें तो इस दवा का ड्यूरेशन शॉर्ट टर्म ही होता है। सामान्यतः इसे ज़्यादा से ज़्यादा चार हफ्ते तक दिया जाता है। और अगर जो बुखार वाली स्थिति है तो उसमें पाँच से सात दिन दिया जाएगा, उसमें अच्छा असर मिल जाएगा। और कोई व्यक्ति है जिसको डॉक्टर ने चार हफ्ते से ज़्यादा दिया तो उस समय पेशेंट में ड्रग डिपेंडेंसी हो जाती है, उसकी आदत पड़ जाती है, जिस कारण से उसे छोड़ने के लिए धीरे धीरे जो डोज है ग्रेजुअली डिक्रीज करते हैं। इसी कारण से इसका प्रयोग बिना डॉक्टरी सलाह आपको नहीं करना है। और यदि कोई व्यक्ति बिना डॉक्टर की सलाह या अधूरा नॉलेज होने के कारण इस दवा की ओवरडोज ले लेता है तो उस व्यक्ति को बहुत ज़्यादा नींद आ सकती है और व्यक्ति कोमा में भी जा सकता है। साथ ही यदि आपके घर में किसी बच्चे ने या किसी साइकेट्रिक पेशेंट ने गलती से इसकी ओवरडोज ले ली है, अगर आपको तुरंत ही पता चला है तो विद इन ट्वेंटी मिनट उसको वोमिट करवा दे, उल्टी करवा दे, जिससे कि उसका जो clobazam tablet पेट में गई है पूरी बाहर आ जाए और तुरंत ही अपने नज़दीकी अस्पताल मिले, जिससे कि किसी बड़ी समस्या का सामना नहीं करना पड़े। और इस ओवरडोज इफेक्ट को, इस खतरे को देखते हुए यही मैं आपको कहता हूँ, इस clobazam tablet का और अन्य जो दूसरी साइकोट्रोपिक medicine है उसका प्रयोग बिना डॉक्टरी सलाह कभी भी नहीं करें, बड़ी समस्या हो सकती है। तो दोस्तों ये कंप्लीट जानकारी थी clobazam tablet के बारे में। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको मिली होगी, सभी डाउट्स आपके क्लियर हुए होंगे। video को यहीं खत्म करता हूँ, मिलते हैं किसी अन्य video में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।